दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल के एक और नियो वीडियो में आप देख रहे हैं कास्मो आईए जानते हैं एक और नए सहर के बारे में लेकिन इससे पहले चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आइगन को प्रेस करें हमारे लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो आईए जानते हैं जारकन राजे में इससित गोड़ा सहर के बारे में गोड़ा जोकी गोड़ा जिले का मुख्याले है और ये जारकन राजे के उतरपूर में बसा है और साथ ही ये संथाल परगना के अंतर गताता है गोड़ा शहर अपने सिल्क के निर्मान और बुनाई के लिए प्रसिद्ध है जिस वज़े से इसे जारकन का सिल्क स्टी कहते हैं गोड़ा जिले के कुल छेतरफल 2,110 पर किलोमीटर का है और यहां की आबादी 13,3551 से भी अधिक की है जोकी जारकन में बारवे स्थान पर आता है यहां की साक्षरता दर 57,68 प्रतिशत की है और यहां प्रती एक हजार पुट्शों पर केवल 933 महिलाएं उबस्तित है आट-ाट प्रतिशत क्रिश्चन रहते हैं यहां मुख्य रूप से हिंदी, संथाली, खोड़ा और बंगाली वासागावी प्रिशलन है यह समुदरी तल से 87 मीटर की उचाई प्रिस्तित है यहां की अधिकारिक भाषा हिंदी तथा उर्दू है कोड़ा नौ ब्लॉक से मिलकर बना है और यह जिला राजमहल पहाड़ी के स्रेनी के अंतर गताता है यह शहर अपने कोल माइन्स और अपने खनीजों के लिए जाना जाता है आए जानते हैं इस छेत्र की इतिहास के बारे में सन 1845 के संथाल वित्रो के बाद भागलपूर और बीरभूम के कुछ हिस्सों से संथाल परगना जिले को बनाया गया और 17 माई 1983 को गोटा जिले की स्थापना हुई यहां मौजूद ECL कोल फिल्ड पूरे ECL के सबसे बड़े कोईला खदानों में से एक है यहां का भागय पंचायत पूरे छेतर में अपने रेशम की बुनाई और निर्मान के लिए प्रसिद्ध है यहां का आडानी थर्मल प्लांट जो की यहां 1600 मेगावाट की इलेक्रिसिटी का उत्पादन करता है और यह इस छेतर के सबसे महत्यपूर्ण हिस्सों में से एक है गोड़ा एक प्रसिब्रदान छेतर है और यहां प्रमुक रूप से चावल, गेहू, गन्ना, मक्का और अनेक फसलों का पैदावार होता है उद्ध्योगी करन के दौरान इस छेतर का काफी विकास हुआ पूर्टजीला झारकंड के उत्तर पूर में जारकंड और भिहर की सीमा पर इस्थित है इसके पडोसी सहरों की बात करेतो contractor में अे पूर में साहे गंज और पाकउड प्श्ची में बाका उत्तर में भागल पूर में दक्शिन में दुंका इस्थित है यहां के कुछ प्रसिद लेंड मार्क की बात करें तो विवेकानंद कॉलेज चौक, गांधी मैदान, बापू चौक, कारगेल चौक और हटिया चौक यहां के कुछ प्रसिद लेंड मार्क है यहां की सिक्षण स्थलों की बात करें तो गोड़ा कॉलेज, गोड़ा महिला कॉलेज, तिलक मानजी एक्रिकल्चर कॉलेज, संथ थॉमस स्कूल, दियाननद आरिया वेदिक पॉबलिक स्कूल और केंद्रे विद्याले जैसे अच्छे सिक्षण संस्ता हो पस्तित हैं यहां की ट्रांस्पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो यह शहर रेल और सड़क दोनों से जुड़ा हुआ है यहां का गोड़ा रेलवे स्टेशन गोड़ा से 4 किलोमीटर की दूरी परिस्तित है और यह सहर सड़क के माध्यम से अपने पडोसी जिलों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है गोड़ा राष्टमार्ग 133 से जुड़ा है और यहां का निकटतम हवाई अट्डा देवगर हवाई अट्डा है आईए दोस्तों अंत में जानते हैं यहां की कुछ परियाटक स्थलों के बारे में गोड़ा के पतरगामा में इस्थित योगनी सक्ति पीट भारत के परंपरा सक्ति पीटों में से एक है यहां का वसंतराय तलाब काफी प्रसिद है जहां हर सल एक भव्य मेले का आयोजन किया जाता है यहां इसलिद सुन्दर बांध और बायो डैवर्सिटी पार्क यहां के पिकनिक स्पॉट का एक बड़ा अकर्शक है साथ ही आप यहां के राजमाल की पहाडियों और प्रकृतिक दिश्चों का काफी लुट उठा सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह खूब सुरत सहर गोड़ा कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो यहां तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद